जय हिंद साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। साथियों, Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि यूके ट्रिपल एस सी ने एक नई भर्ती यहाँ पर जारी कर दी है। क्या है भर्ती, क्या इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन लोग इसको भर सकते हैं, क्या आयु सीमा रहेगी, उम्र क्या रहेगी, किस किस जो है विभागों में या किन किन पदों पर ये भर्तियाँ होंगी, सारी डिटेल्स यहाँ पर जो आपको बताई जाएंगी। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर 8 जनवरी को ये विज्ञापन आपका जारी हुआ। 10 तारीख से आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं और 10 से 30 जनवरी तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन कैसे करते हैं, या तो आप साइबर से कर सकते हैं, दूसरा अपने मोबाइल से कैसे खुद ही करें, इसके लिए एक वीडियो हम 10 तारीख को चैनल पर अपलोड कर देंगे, जैसा कि पिछले सभी विज्ञापनों की हम ऑनलाइन जो है अवेलेबल करवा देते थे। उसमें आपको सारे स्टेप्स बताए जाएंगे। फ्री ऑफ कॉस्ट आप कैसे भरेंगे, सिर्फ जो शुल्क होगी वही आपको अपने एटीएम से या यूपीआई से या फिर नेट बैंकिंग के थ्रू काटनी पड़ेगी, ठीक है। तो 30 तक आप भर सकते हैं फॉर्म। करेक्शन डेट ऑनलाइन 1 फरवरी से 3 फरवरी है, तो विज्ञापन को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। 11 फरवरी को अनुमानित आपकी एग्ज़ाम डेट रखी गई है। फॉर्म कैसे भरना है सारी जानकारी मैं आपको 10 तारीख वाली वीडियो में डिटेल से बताऊंगा। तो triple S C dot U K dot government dot in से ऑनलाइन आप करेंगे, एक एक स्टेप वहाँ पर पता चल जाएगा। अब एक चीज़ देखिए, 136 यहाँ पर टोटल पद है, 136, ठीक है। और जो आयु सीमा है लगभग ज़्यादातर पदों में आपका 21 से 42 वर्ष है, तो एक आ, सभी के लिए ये आपकी होने वाली है। बाहर बहरहाल ये हो कि आपकी जो शैक्षिक अर्हता है वो सब्जेक्ट वो चीज़ आपने कर रखी हो, ठीक है। pashudhan prasar adhikari के 120 रिक्त पद, ऐसे फिर खाद्य प्रसंस्करण विभाग में सहायक प्रशिक्षण के रसायन शाखा के 3 रिक्त पद, रेशम विभाग में आपके 10, तो टोटल 136 पद हैं, ठीक है, इसका ध्यान रखिएगा। टोटल पदों का यहाँ पर विवरण दिया गया है, ठीक है, यहाँ पर आ, पूरा आप विवरण देख सकते हैं। अन्य पदों पर भी हम चर्चा करेंगे कि कब आपके पद आएंगे। तो pashudhan prasar adhikari के 120 पद जो मैक्सिमम है उनमें आप देख सकते हैं जो आपकी शैक्षिक अर्हता रहेगी वेतनमान पैंतीस हज़ार से एक लाख बारह हज़ार यानी कि लेवल 6 का आपको वेतनमान मिलेगा। पे स्केल 21 वर्ष से 42 वर्ष आपकी उम्र होगी। आपका ये अस्थाई और राजपत्रित जो है पद का ये स्वरूप होता है, ठीक है।
शैक्षिक अर्हता की बात करें तो भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से आपने जीव विज्ञान, कृषि या पशुपालन में से किसी एक विषय में स्नातक किया हो। देखिए, इसका ध्यान रखिएगा, कई लोग ये पूछते हैं तो अलग-अलग पदों के लिए अलग-अलग आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, तो बाद में कई लोग कमेंट सेक्शन में पूछते हैं तो क्लियरली आप देख सकते हैं, या तो आपने स्नातक में जीव विज्ञान से कराओ या कृषि से या पशुपालन में। नोट यहाँ पर क्या लिखा गया है कि pashudhan prasar adhikari पद के लिए चयनित अभ्यर्थी से नियुक्त के पूर्व न्यूनतम दो वर्ष की अवधि की अथवा ऐसे प्रशिक्षण जैसा समय समय पर सरकार द्वारा विहित किया जाने पर जो है किया जाए पर जाने की अपेक्षा की जाएगी। ठीक है, तो ये आपकी शैक्षिक अर्हता होगी। फिर उसके बाद दो वर्षीय विभागीय प्रशिक्षण दिया जाएगा। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर है। प्रशिक्षण अवधि में संबंधित अभ्यर्थियों को वेतन, मानदेय, अन्य भत्ते देय नहीं होंगे। ठीक है, तो इसको भी ध्यान में रख सकते हैं। नेक्स्ट अधिमानी अर्हताएँ जो कि हर आपका आ, पोस्ट में या विभाग में ये दी जाती हैं, एनसीसी ठीक है, राष्ट्रीय कैडेट कोर का भी प्रमाण पत्र या फिर एनएसएस, तो इनको अर्हताएँ दी जाती है। दूसरा पदनाम, इसमें टोटल तीन पद हैं, अभी 120 थे। सहायक प्रशिक्षण अधिकारी रसायन विज्ञान, कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं, यहाँ पर भी आप ये पूरा स्वरूप देख सकते हैं। ठीक है, इसके लिए जो आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो आपका एक तो है कि किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या संस्थान से आपने रसायन या भूमि मृदा रसायन या कृषि रसायन के साथ बीएससी या बीएससी कृषि करा हो तभी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। ठीक है, इसका ध्यान रखिएगा, कृषि रसायन। नेक्स्ट आपका अधिदर्शक रेशम विभाग के कुल 110, सॉरी 10 पद हैं, तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। नेक्स्ट जो इम्पोर्टेंट है आपका लिखित प्रतियोगी परीक्षा का पाठ्यक्रम, सौ अंकों की वस्तुनिष्ठ प्रकार की बहुविकल्पीय आपका objective type with multiple choice question होंगे, दो घंटे का समय दिया जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। नेक्स्ट पासिंग क्राइटेरिया, ये सारी आपको लगभग हर नोटिफिकेशन में दिख जाएंगी। नेक्स्ट है आपका मेन आयु, तो आयु सबका वहाँ पर दिया गया था एक जनवरी 2024 क्या है, गणना की निश्चायक तिथि है, यानी कि इस डेट को आप 21 वर्ष से 42 वर्ष के बीच में लाई करनी चाहिए, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे। आवेदन हेतु पात्रता आप यहाँ पर इसको देख सकते हैं।
शुल्क की बात करें तो शुल्क यहाँ पर आपको दिख जाएगी, ठीक है। ओबीसी जो अनरिजर्व कैटेगरीज हैं, अनारक्षित, सामान्य, Uttarakhand, अन्य पिछड़ा वर्ग, तो 300 आपको शुल्क देना है। S C S T E W S को 150, Uttarakhand के दिव्यांग को 150। तो ये सारे शुल्क आपको यहाँ पर देनी होगी। नेक्स्ट शुल्क की बात हमने कर दी। फॉर्म कैसे भरना है इसकी एक अलग से वीडियो बनाएंगे, ठीक है। आप या तो साइबर कैफे से भर सकते हैं या triple S C dot U K dot government dot in से भर सकते हैं। अंतिम में इसका सिलेबस एक बार देख लेते हैं। तो जैसे कृषि से आप, आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो उसके लिए सिलेबस यहाँ पर दिया गया है। ऐसे कृषि रसायन से कर रखा है तो वो पूरा सिलेबस आपको दिया गया है। ये pdf आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगा, Telegram ग्रुप पर भी आपको मिल जाएगी। तो चैनल से जुड़े रहिएगा, ठीक है। ये पूरी pdf आपको Telegram ग्रुप पर मिल जाएगी और प्रीवियस ईयर पेपर अन्य अपडेट के लिए चैनल से जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।